हरियाना विधान सभा के चुनाव के बाद से लोकतंत्र सुरक्षा पार्टी और उसके सुप्रीमों निजी कारणों से प्रदेश की राजनीती से गाइब थे मगर अब उन्होंने एक बार फिर से ताल ठुक दी है और दावा पेश कर दिया है कि आगामी चुनाव में सरकार किसी की भी बने उसे लोकतंत्र सुरक्षा पार्टी के समर्थन की जरूत जरूर पड़ेगी इतना ही नहीं आमादमी पार्टी के उस दावे पर भी सेनी ने सवाल खड़ा कर दिया जिसमें आप नेता कहते हैं कि पंजाब ने आमादमी पार्टी की नीतियों के चलते बहु मत दिया है उन्होंने कहा है कि अगर पंजाब में आमादमी पार्टी अपनी नीतियों की वजह से जीती है तो बाकि चार राज्यों में उसका सफाया कैसे हो गया क्यों उसे एक भी सीट नहीं मिली नीतियां वहां क्यों नहीं जीती जादा ना सरकाल ना मनाती तो कोछ शिटें आने की यह थी यह जीत सासन के खराब खलाब एक विद्रो था तिसान अंदोलन एक साल तक चला और वो लोग बीजेबी और अकालियों को बोड़ देनानी चाहते थे कांगरस में अंतर कल्या थी वहां पर हैसी काड़ के तोर पर खेल करके जो एना वहां एसी चीमिनिस्टर बनाये गया अब इस देश की बत की सम्ति हैं कि एसी को और बीजी को ना एसी बीजी बोड़ पते हैं और जन्नल कटा की रिपोड़ पती हैं तो लोगों ने अपनी बोटे और हमारी बोटे में करके एक तरफा आप पार्टी को डाल दी और उसको लगा गे मेरी नीतियों की जीतोगी अभी चार इलेक्षन पांच इलेक्षन अगले साल में हैं और दो इसी साल हैं पता लग जाएगा कि भाई नीतियों की जीत ती या विद्रोहों था और किसान आंदुलन का भी पंजा में काफी असर दिखाई दिया सैनी ने आमादमी पार्टी से कहा है कि आगामी दो सालों में पता चल जाएगी कि ये नीतियों की जीत थी या फिर विद्रोहों की बता दें कि सैनी जजजर में आयोजित एक कारिकर में शामिल हुए थे जहां उन्होंने प्रदेश के मुद् जजर से प्रवीन कुमार धन्खड पंजाब केसरी टीवी